कौन है ये लोग और किस तरह नौकरी का लालच देकर लोगों को फंसाते हैं और पैसे मिलते ही रफू चक्कर हो जाते हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं PunjabKesari.com, मैं आपके साथ ब्यूटी रॉय। आपने आए दिन अखबारों में पढ़ा होगा या अपने आसपास के ही किसी ऐसे व्यक्ति की आप बीती सुनी होगी जो ऐसे जुमलेबाज गिरोह का शिकार हुए होंगे। कई बार अच्छे और समझदार लोग भी इन लोगों के झांसे में आसानी से आ जाते हैं। आखिर कैसे काम करता है ये गिरोह, क्या इनके ऊपर सिस्टम का आशीर्वाद होता है, जानेंगे सब कुछ। उससे पहले आप हमारे चैनल PunjabKesari.com को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हम आपको हर खबर पहुंचा सके। आज यूपी पुलिस भर्ती के दूसरे चरण की परीक्षा है। इसी बीच नकल कराने और परीक्षा में पास कराने के नाम पर ठगी करने वाले गिरोह भी एक्टिव हो गए हैं। और तो और ये गिरोह UP Police Exam 2024 में भी अपना जाल बिछाने की कोशिश में लगे हैं। इसी बीच एसटीएफ की टीम भी एक्टिव हो गई है। यह मामला तब सामने आया जब एसटीएफ टीम ने ऐसे कई गिरोह का पर्दाफाश किया। बता दें कि परीक्षा के पहले दिन से ही ये गिरोह एक्टिव हो गए थे और लोगों को नौकरी के नाम पर तो कहीं परीक्षा से पहले क्वेश्चन पेपर लीक कराने के नाम पर अपनी दुकान सजा ली थी। आगरा और वाराणसी में एसटीएफ के हत्थे आरोपियों से पूछताछ में ठगी का यह खेल सामने आया, जिसमें ये ठग शुरुआती में छोटी रकम लेकर ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स जमा करवा लेते हैं। अगर इसके बाद उम्मीदवार अपनी मेहनत से पास हो जाए तब भी उनसे मोटी रकम वसूल लेते हैं। पूछताछ में पता चला कि जालसाजों की न तो कोई सेटिंग है, न पेपर लीक करवाने का कोई जुगाड़, फिर भी ये नौकरी दिलवाने का ठेका लेकर रकम ऐंठ रहे थे। पूछताछ में सामने आया कि जालसाज भरोसा जीतने के लिए यही कहते हैं कि रकम काम होने के बाद दे दीजिएगा। शुरुआत में मामूली रकम लेते हैं, लेकिन उम्मीदवार के मूल अंक पत्र के साथ दस्तखत वाला स्टाम्प ले लेते हैं। परीक्षार्थी अपनी मेहनत से पास हो जाए तो यही दावा करते हैं कि उन्होंने पास करवाया। यही नहीं, स्टाम्प पर मन मुताबिक रकम लिखकर करीब 8 से 12 लाख रुपए तक वसूलते हैं। और सबसे हैरान कर देने वाली बात यह है कि ये ठग मेरिट वाले उम्मीदवारों पर ज्यादा दाव खेलते हैं। जालसाज अंक पत्र देखकर परीक्षार्थी का आंकलन कर लेते हैं और ऐसे में उनका रेट कम करने के साथ गारंटी देने से भी नहीं चूकते, ताकि बाद में मोटी रकम वसूल सके। यही नहीं, जैसे जैसे परीक्षा करीब आती है ये जालसाज ऊपर तक बात होने की फर्जी जानकारी देकर भरोसा जीतने की भरपूर कोशिश करते हैं और इसके लिए वो अपने ही दोस्तों के नाम, अफसरों के पद नाम यानी ऊंचे पोस्ट वाले टाइटल के साथ नंबर सेव करके रखते हैं, ताकि अभ्यर्थियों और उनके अभिभावकों के सामने कॉल करके उन्हें भरोसा दिला सके कि वो अफसर भी इन जालसाजों की मदद से ही नौकरी पाई है। बता दें कि एसटीएफ की टीम ने वाराणसी में पकड़े गए जालसाजों से उत्तर प्रदेश पुलिस आरक्षी भर्ती के 20 प्रवेश पत्र, हाई स्कूल व इंटरमीडिएट की 15-15 मार्कशीट, 20 चेक, 8 आधार, 9 स्टाम्प पेपर, छह मूल निवास प्रमाण पत्र, चार जाति प्रमाण पत्र, सैंतालीस हजार कैश बरामद किया है। फिलहाल आपकी इन जालसाजों पर क्या राय है, किस तरह ऐसे ठगों पर लगाम लगाई जा सकती है, कमेंट करके जरूर बताएं और देखते रहे PunjabKesari.com।